नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel plant lover Anita में। तो देखिए, ग्रीन कलर के ये जो प्लांट हैं कितने खूबसूरत लग रहे हैं और ग्रीनरी को बढ़ाएँ, अपने घर में कुछ प्लांट लगाएँ, प्लांटेशन करें, काफ़ी अच्छा लगता है। तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो जो है वो water cabbage plant पे है। वाटर कैबेज जो है वो एक aquatic plant है, देखने में काफ़ी खूबसूरत है। आप देख सकते हो पूरे टब में ये भर चुका है और मानसून सीज़न में इसकी जो ग्रोथ है वो बहुत तेज़ी से होती है। तो इस सीज़न में आप इसको मतलब अगर आपको कहीं से मिल जाता है, चाहे नर्सरी से चाहे किसी रिलेटिव के यहाँ से, तो आप इसका एक या दो प्लांट भी लेके आएंगे, उसी से आपके ये इतने सारे प्लांट जो है वो बन जाएंगे। मैं भी दो ही प्लांट लेके आई थी अपने रिलेटिव के यहाँ से और ढाई साल से ये मेरे पास प्लांट जो है चलता जा रहा है। बस बीच में कुछ टाइम ये थोड़ा सा ख़राब होने लगा था उस, तो अभी ये देखिए फिर से ठीक हो गया है और पूरा पॉट इसने भर लिया है। तो फ्रेंड्स, इस प्लांट की जो केयर है, मैं आपको सिर्फ चार बातों को, चार बातें बताऊंगी जिनका अगर आप ध्यान रखेंगे तो जो प्लांट है वो अच्छे से ग्रो करेगा। बहुत ज़्यादा इसको ये नहीं है कि बहुत ज़्यादा ज़्यादा आप इस पर ध्यान देंगे तभी ये चलेगा या ग्रो करेगा, ऐसा कुछ नहीं है। बहुत इजी टू ग्रो प्लांट है। सबसे पहली जो बात है वो ध्यान रखने वाली ये है कि इसके जो जो पुरानी पत्तियाँ पीली होती रहती हैं, देखिए ये, इनको आप साथ के साथ हटाते रहें और नहीं हटाएंगे फ्रेंड्स तो ये पानी में गल सड़ जाएंगी और ये इसमें फंगस लग जाएगा और फंगस जो है प्लांट को बढ़ने भी नहीं देता है। और अगर हम ना ध्यान करें ज़रा भी तो ये फंगस जो है हमारे प्लांट को ख़त्म कर देता है और एक बार लग जाए तो बचाना मुश्किल हो जाता है प्लांट को। तो इससे बेटर है कि आप फंगस लगने ही ना दें। सबसे पहली टिप्स यही है, पीली पत्तियां साथ के साथ हटाते रहें। मेरे इन प्लांट्स पे देखिए रूट्स कितनी लंबी हैं और साथ में देखिए बेबी प्लांट भी निकल रहे हैं। बस इन्हीं से ही ये मल्टीप्लाई होता है और इसके ढेरों प्लांट बनते हैं और बहुत अच्छे से ये बड़ी जल्दी से ग्रो हो जाता है। एक टिप्स इसकी ये हो गई। अब आते हैं दूसरी पे। दूसरी इसकी जो टिप है वो ध्यान रखने वाली है कि इसका जो पानी है वो आप हफ्ते में या पंद्रह दिन में चेंज कर दें और बिल्कुल हल्के हाथ से चेंज करें पानी को। और मानसून सीज़न में आप चाहें तो तीन दिन में या चार दिन में चेंज कर दें और बाकी सीज़न आप पंद्रह दिन में भी करेंगे चलेगा, हफ्ते में करेंगे चलेगा। फ्रेश पानी से क्या होता है, थोड़े से न्यूट्रिशन इनको पानी से भी मिल जाते हैं तो वो ग्रो हो जाता है और बाकी चीज़ें जो कीड़े मकोड़े हैं वो पनपते नहीं हैं। खासकर मानसून सीज़न में इसका ध्यान रखें क्योंकि मच्छर वगैरह जो है वो पनपते ही हैं, तो पानी जहाँ पानी होता है तो बस मानसून सीज़न में इसका इतना सा ध्यान रख लें और बाकी सीज़न इसका पानी आप पंद्रह दिन में चेंज करते रहें। दूसरी टिप ये हो गई। अब जो तीसरी है वो ये है कि इसकी साइड साइड में जैसे पानी भरा रहता है तो साइड में जो है एल्गे लग जाती है ग्रीन कलर की, उसे बिल्कुल हटा दें।
अब जो जो चौथी है वो सबसे ज़रूरी है। देखिए फ्रेंड्स, मैं अपने टब में से आपको निकाल के दिखाऊँगी। ये इसमें मैंने सॉइल डाल रखी है, सॉइल और खाद। तो फ्रेंड्स, सबसे ज़रूरी टिप्स यही है कि जब भी आप इस प्लांट को लगाएँ तो एक इसके लिए आपको टब चाहिए। टब लें, उसके बाद तीन हिस्से मिट्टी और एक हिस्सा खाद, चाहे वो वर्मी कंपोस्ट हो चाहे वो गोबर खाद, वो मिक्स कर लें। दो इंच की लेयर, दो या तीन इंच की लेयर आप नीचे सरफेस पे मिट्टी की लगा दें। उसके बाद टब को पानी से अच्छे से भर दें और इस प्लांट को लगा दें। आप देखेंगे हफ्ते में और पंद्रह दिन में इसकी कितनी अच्छे से ग्रोथ हो जाएगी, वो पूरा भर जाएगा, बिल्कुल भर जाएगा, जगह भी नहीं बचेगी। और आप इस प्लांट से ढेरों प्लांट बना सकते हैं। मतलब एक पॉट आपका फिल हो जाता है, आप दूसरा कर सकते हैं, तीसरा कर सकते हैं। इसी तरह से आपके प्लांट जो हैं बढ़ते जाएँगे, कभी ख़त्म नहीं होंगे। ये इस तरह का प्लांट है। तो ये कुछ चार बातें थी, बिल्कुल ज़्यादा इसमें कोई हार्ड है नहीं। तो इन बातों का अगर आप पूरा ध्यान रखेंगे तो आपका प्लांट बिल्कुल अच्छा ग्रो करेगा, कोई भी आपको दिक्कत या प्रॉब्लम नहीं होगी। ये जो टब आप लेंगे ये बिल्कुल अच्छी क्वालिटी का हो, और जैसे अगर आप ये धूप में रखेंगे, इसको थोड़ी धूप भी चाहिए, ये नहीं है कि ये बिल्कुल शेड में ही ग्रो होगा, सनलाइट भी इसको चाहिए, तो वो धूप में ख़राब ना हो, ऐसी क्वालिटी का आप टब रखें जो काफ़ी टाइम निकल जाए। उसके बाद में आप जो है साल भर में, मैं कहूँगी साल भर में आप इसके प्लांट पूरे बाहर निकालें, इसकी सॉइल भी चेंज कर दें, जैसे पहले बनाई थी वैसे फिर से बनाएं, पानी से भरें और प्लांट वापस इसमें ट्रांसफ़र कर दें। बस ये चार बातें आप ध्यान रखिएगा, प्लांट अच्छे ग्रो करेंगे। होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। Happy gardening.